Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर आज हम बनाएंगे mango custard. बादाम कस्टर्ड, fruit custard और फ्रूट सलाद तो हमने बहुत बनाए, तो क्यों ना मैंगो की इस सीज़न में mango custard बनाया जाए। इसकी रेसिपी बहुत ही आसान है और आसान सी रेसिपी के साथ बहुत ही बढ़िया और रिफ्रेशिंग डेजर्ट बनकर तैयार होती है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए हमने यहाँ पर आधा लीटर फुल फैट दूध लिया है। हाई फ्लेम पर दूध में एक उबाल आने देंगे। तो जैसे ही दूध में एक उबाल आ जाएगा, हमें गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है और इस स्टेज पर हमें इसमें ऐड कर देनी है चीनी। हमने चार टेबलस्पून चीनी ली है। आप इसकी मिठास को कितना रखना चाहते हैं उस हिसाब से चीनी की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब हमने यहाँ पर दो टेबलस्पून जितना वेनिला कस्टर्ड पाउडर लिया और इसे हमने चार से पाँच टेबलस्पून जितने दूध में पहले से घोल कर रखा हुआ था, इसलिए हम इसे ऐड करने से पहले एक बार अच्छे से मिला लेंगे और एक हाथ से हम इसे ऐड करते जाएंगे और दूसरे हाथ से इसे मिलाते जाएंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़ जाए। अब हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। तो हमने इसे लगातार चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया जब तक कि ये गाढ़ा ना हो जाए। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। तब तक हमें इसके लिए मैंगो प्यूरी बना लेनी है। तो हमने एक आम को इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे हमने मिक्सी के जार में ऐड कर दिया और इसे पीस लेंगे। तो हमने इसे रूम टेम्परेचर पर रख दिया था ताकि ये ठंडा हो जाए। तो एक बार ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, फिर हमें इसमें ऐड कर देनी है मैंगो प्यूरी और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमें इसे दो से तीन घंटों के लिए फ्रीज़ में रख देना है, फिर हम इसे सर्व करेंगे। इसे सर्व करते वक्त हम पहले बोल में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ आम ऐड कर देंगे और अब हमने जो कस्टर्ड ठंडा करके रखा हुआ है वो हम इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया क्रीमी और बहुत ही मज़े का हमारा mango custard बनकर तैयार हुआ है। सिर्फ बेसिक से इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो अब इसे सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा बारीक कटा हुआ आम और ऐड कर देंगे। अगर आप चाहें तो अपनी पसंद के हिसाब से इसमें थोड़े से और फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं, जैसे कि केले, चीकू, अनार, सफ़रजन वगैरह। क्योंकि ये mango custard है तो इसलिए हमने इसमें सिर्फ मैंगो ही ऐड किया है। और इसी के साथ हमने इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से पिस्ता ऐड कर दिए। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ड्राई फ्रूट्स भी ले सकते हैं। आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें।